देख रहे हैं हम आजकल माइनॉरिटीज़ के ऊपर जो एक स्कूलों में जो अत्याचार हो रहा है, कहीं स्टूडेंट्स के साथ हो रहा है, कहीं टीचर्स के साथ हो रहा है। तो फिर इसी तरह हमारा जो एक कारवा चल रहा है, उसी कारवे में हमसे आज एक और पीड़ित टकराई है जो कि एक टीचर है, जिनकी एक जर्नी जो है वो बहुत दुखद है। आइए जानते हैं उन्हीं से। तो सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
जी, मेरा नाम उम्मे कुलसुम है और मेरे हस्बैंड का नाम मोहम्मद शकीलुद्दीन है, जो एक मिल्लत स्कूल के असिस्टेंट टीचर है। मेरी दो बेटियां हैं, बड़ी वाली अभी बीएड कर रही है, सेकंड वाली बीसीसीए सेकेंड ईयर में है।
तो मैम, आपके साथ ऐसा क्या हुआ कि जिसकी वजह से आपको अपनी लड़ाई शुरू करनी पड़ी? तो थोड़ा विस्तार से बताइए आप।
एक्चुअल में मेरे साथ क्या हुआ यानी इसका मेरे को तो कुछ समझ में भी नहीं आता, मीन्स मैंने कहाँ से स्टार्ट करना। जैसे जब मेरे हस्बैंड का इंतकाल हुआ, एक्सपायर्ड हुए, उसके बाद से ये मेरा शुरू हो गया स्ट्रगल। उसके बाद यानी मेरे को मेरे हस्बैंड का क्योंकि जो जॉब था वो टू थाउजेंड सेवनटीन में उनका इंतकाल हुआ और टू थाउजेंड फाइव के बाद उनका अपॉइंटमेंट था, तो वो एक्सपायर्ड होने के बाद में ना हमको पेंशन थी और जॉब तो चले गया था, तो इसकी वजह से फिर हमको बहुत सारी परेशानियां, तो वो तो ऑब्वियसली एक इंसान जब चले जाता है तो पूरा घर को तो सफ़र करना ही पड़ता है। लेकिन उसके बाद फिर मैंने डीएड की डीएड करा, क्योंकि अनुकंपा में ऐसा है कि भाई जिसका इंतकाल होता है या एक्सपायर्ड होते हैं तो उनकी जगह उनकी वाइफ को दी जाती है। तो मेरे को कई लोगों ने बोला कि भाई ऐसे कि आप डीएड कर लो तो आपकी जगह, आपके हस्बैंड की जगह आपको मिल जाएंगी। और मेरा मेन बस यही अभी चल रहा है कि भाई मेरे मेरे हस्बैंड की जगह जो है वो मेरे को मिलनी चाहिए। मैंने डीएड कर लिया, लेकिन जो स्कूल के मैनेजमेंट है और जो है तो उन लोग वो जगह मेरे को नहीं दे रहे हैं।
कुछ खास वजह है इसकी मैम?
वो तो मुझे पता नहीं कि किस वजह से वो नहीं दे रहे, वो तो आप उन्हीं से पूछेंगे तो वो बताएंगे कि क्यों मुझे नहीं दे रहे वो।
तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि आप क्या उस जगह के लिए एलिजिबल है?
हाँ, मैं एलिजिबल भी हूँ, मेरा डीएड भी हो चुका है और जेडपी से इनको दो ऑर्डर्स भी आ चुके हैं कि आप इनको दो। जेडपी के ऑर्डर्स को भी ये नहीं मान रहे हैं। उन्होंने इनको दो ऑर्डर्स आ चुके हैं कि ये जो उम्मे कुलसुम है अनुकंपा में इनका हो रहा है, तो आप इनको यानी आपकी अगर आपकी स्कूल में अगर वैकेंसी है तो आप पहले इनको एडजस्ट करो, उसके बाद दूसरों को लेना। लेकिन ये उस रूल को भी अनेक तरह से उल्लंघन ही कर रहे हैं ना, वो मान ही नहीं रहे हैं उसको।
तो आपने जो वहाँ के जो संचालक है, जो स्कूल के मैनेजमेंट के जो है, उनसे आपने इस विषय पर बात की?
हाँ हाँ, क्योंकि मैंने जब जैसे जो वहाँ के संचालक है वो मेरे जेठी है, मेरे हस्बैंड के बड़े भाई है, वो सेक्रेटरी है मिल्लत हाई स्कूल के। तो उनको मैंने पहले ही बोली थी बुलाकर कि भाई मेरे को अब जैसे हो गया तो अब मेरा यहाँ पर कर दो कहीं आप इंतजाम। जब मेरा डीएड नहीं हुआ था तो उन्होंने उसी टाइम बोल दिया था कि हमारे स्कूल में जगह वगह नहीं है और मैं आपको वहाँ तो दे नहीं सकता, दूसरे स्कूल में अगर आप बोलो तो मैं चल के बात कर दूंगा कि भाई मेरे स्कूल में जगह है ही नहीं। फिर उसके बाद मैंने भाई बाहर कोर्ट तो मैं जाऊंगी ना, अगर एक इंसान नहीं दे रहा है तो वो तो मेरा हक है, गवर्नमेंट मुझे दे रही है, आपको कोई ऑब्जेक्शन होना नहीं चाहिए। और अगर वो सैलरी भी है तो वो भी गवर्नमेंट ही दे रही है, आपके पास तो कुछ जा ही नहीं रहा है, और आप तो मेरे को कॉपरेट करना चाहिए, तो आप मेरे इसमें रोड़े पैदा कर रहे हो। यानी गवर्नमेंट बोल रही है दो लेटर्स आ चुके हैं जेडपी के, सब हो चुका, और वो जो लेटर्स है वो सब जो फाइल है वो सब सबमिट कर चुकी हूँ मैं, उनके पास भी है उसका प्रूफ जो लेटर्स आया, because एक लेटर मेरे को आता है तो एक उनको भी आता है, तो वो लेटर्स उनको भी आ चुके हैं और उनको पता है कि जेडपी से हमको ऑर्डर है।
अच्छा, ये जो जेडपी से जो ऑर्डर आए थे मैम, तो ये कौन से साल में आए थे?
वो मेरे को टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में भी आए हैं और ट्वेंटी थ्री में भी आए अभी, यानी दो साल में वो मेरे दो ऑर्डर्स आए।
अच्छा, यानी बाईस तेईस दो आए हैं, तो एक इक्कीस में एक बाईस में,
हाँ हाँ हाँ, इक्कीस में आया है, एक बाईस में आया। और इन्होंने जब मैंने इस मैंने जैसी डीएड में एडमिशन ली थी वैसे मैंने उनको इन्फॉर्म कर दिया था कि मैंने एडमिशन लिया हुआ है, मैं फर्स्ट ईयर में हूँ, मैं सेकेंड ईयर में हूँ, हर चीज की मैं खबर इनको दे रही थी। Because यहाँ तीन वैकेंसी निकली मेरे हस्बैंड के बाद में, और एक मेरे हस्बैंड का जब इंतकाल हुआ वो तो एक वैकेंसी थी, वो हाई स्कूल की थी तो उन्होंने उनके लिए लिया, लेकिन जो मेरे क्वालिफिकेशन के हिसाब से जो था वो तीन वैकेंसी यहाँ पर निकली थी,
तो वो वैकेंसी होने के बावजूद भी आपको नहीं दिया।
मुझे नहीं लिए उन्होंने, नहीं लिए।
तो सुना आपने कि किस तरीके से जी उम्मे कुलसुम मैम के साथ जो एक हादसा हुआ था, जो उनके शौहर जो गुजर गए थे, उसके बाद जो अनुकंपा की एक जो एक जगह होती है कि शौहर के या बेटे के जो भी है उसके गुजर जाने के बाद उसके घर वालों को एक जॉब दे दी जाती है।
उम्मे कुलसुम।
उस जॉब को हासिल करने के लिए मैम ने एजुकेशन पूरा किया, जेडपी से उनको लेटर्स भी आए, स्कूल को भी इंटीमेट किया गया, उसके बावजूद भी मैम को उनका हक नहीं मिल रहा। आखिर वजह क्या हो सकती है?